हलो फैंस वेल्कम बैक तो मैं चैनल फैंस आज हम आपको बताने वाले हैं यूपी बोर्ट क्लास 10 के प्रोज के सेकेंड लेशन नेलसन मंडेला लॉंग वॉर्क टू फ्रीडम के सभी लॉंग क्वेस्टिन के आंसर तो फैंस देखते हैं हमारा जो फर्स्ट क्वेस्टिन है तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं कि मंडेला सोचते हैं कि वह दिन आया था यानि कि उन्हें आजादी मिली थी यानि कि हजारों देशबक्तों की बलिदान की वज़ा से मंडेला सोचते थे कि हजारों देशबक्तों की बलिदान की वज़ा से यह दिन आया हुआ था यानि कि उन्हें आजादी मिली थी यानि कि उनके कस्टों को और उनके साहस को कभी भी गिना नहीं जा सकता है और उसे चुकाया भी नहीं जा सकता है यानि कि उनके बलिदान के बिना साउथ अफरीका के काले लोगों की आजादी बिलकुल असंभव थी यानि कि उनके बलिदान के बिना साउथ अफरीका के काले लोगों की आजादी बिलकुल असंभव थी और मंडेला दुखी थे कि वे उन्हें धन्यवाद नहीं दे पाए मंडेला बहुत सेड देट ही कुद नौट थैंक देम मंडेला इस बात से दुखी थे कि वे उन्हें धन्यवाद नहीं दे पाए तो इस तरीके से फैंस आप इस पहले क्वेस्टन का अंसर लिख सकते हैं आई होब आपको समझ में आ गया होगा अब आप इसका स्क्रीन सॉट ले लिजए और इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेस्टन का अंसर देख लेते हैं अब देखे फैंस हमारा दूसरा क्वेस्टन है कि वाट आइडियाज डस मंडेला हैव अबाउट करेज लव एंड हेट यानि कि मंडेला का करेज के बारे में लव के बारे में और हेट के बारे में क्या विचार है यानि कि साहस प्रेम और ग्रिडा के बारे में मंडेला के क्या विचार है तो ये चीज़ आपको इसमें बताना है तो जैसा कि लेशन में बताया गया है आप लिख सकते हैं कि according to Mandela, Mandela की अनुशार, Courage is not the absence of fear, यह जो Courage साहस है वो केबल डर की अनुपस्तिती ही नहीं है, Courage is not the absence of fear, साहस डर की अनुपस्तिती नहीं है, But to conquer it, बलकि उस पर विजय प्राप्त करना है, बलकि डर को भी जीत लेना है, साहस डर की अनुपस्तिती नहीं है, बलकि डर को भी जीत लेने को साहस कहा जाता है, According to Mandela, Mandela के अनुशार, Courage is not the absence of fear, Courage is absence of fear नहीं है, यह जो के बलकि डर की अनुपस्तिती नहीं है, Brave man is not he, यानि कि बहादूर व्यक्ति वो नहीं है, who does not fear, जो डरता नहीं है, But he who conquers it, बलकि बहादूर वो है जो उसे जीत लेता है, यानि कि डर को भी जीत लेता है, यहां तक हो गई Courage की बाद, अब इसके बाद दिखिए यहां पर hate के बारे में और love के बारे में बात हुई है, कि he thinks that nobody is born with a feeling of hate, वे सोचते हैं कि कोई भी घृड़ा की भावना के साथ पैदा नहीं होता है, he thinks that nobody is born with a feeling of hate, यानि कि मंडेला ऐसा सोचते हैं कि कोई भी घृड़ा की भावना लेकर पैदा नहीं होता है, he learns to hate, बलकि वह घृड़ा करना सीखता है, और यदि वो घृड़ा करना भी सिखाया जा सकता है, और यदि वो घृड़ा करना सीख सकता है, he can be taught to love, तो उसे प्रेम करना भी सिखाया जा सकता है, क्योंकि घृड़ा की अपेक्षा प्रेम का भाव जो है, ये मनुष्ट के हिरदय से और स्वाभाविक रूप से उत्पन होता है, तो इस तरीके से आप इस सेकेंड क्वेशन का भी आंसर लिख सकते हैं, अब आप इसका स्क्रीन सॉट ले लीजिए, अब देखें फैंड्स हमारा थर्ड और लास्ट क्वेश्टन है, कि नेल्सन मंडेला वॉस्ट ले इस पर कमेंट करिये, इसमें आपको बताना है कि क्या सच में नेल्सन मंडेला साउथ अफरीका के आजादी के आंदोलन के हीरो थे, इसके नायब थे, तो आप लिख सकते हैं कि Nelson Mandela was a true hero of South Africa's freedom movement यानि कि Nelson Mandela South Africa के आजादी आंदोलन के सच्चे नायक थे Nelson Mandela was a true hero of South Africa's freedom movement इतना आप पहले लिख सकते हैं कि Nelson Mandela South Africa के आजादी आंदोलन के सच्चे हीरो थे he became homeless यानि कि वे बेघर हो गए अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि he became homeless वे बेघर हो गए he was imprisoned और उन्हें jail भी हुई he was imprisoned और उन्हें jail भी हुई but he had a soul power to challenge the racial system of the white लेकिन उनके पास गोरों के जाती बेवस्ता को चुनोती देने का साहस था यह चीज़ आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि but he had a soul power लेकिन उनके पास ताकत थी to challenge यानि चुनोती देने की the racial system of the white यानि कि गोरों के जाती बेवस्ता के खिलाफ चुनोती देने की ताकत थी उनके अंदर he fought against the policy of apartheid यानि कि उन्होंने रंग भेद की नीती के खिलाफ लड़ाई लड़ी he fought against the policy of apartheid उन्होंने policy of apartheid यानि कि रंग भेद की नीती के खिलाफ लड़ाई लड़ी at last he got success और अंत में उन्हें सफलता भी मिली and became the first black president of South Africa और वे South Africa के पहले काले राष्टपती बन गए तो फिर से एक बार दिख लिजे के Nelson Mandela was a true hero of South Africa's freedom movement Nelson Mandela South Africa के आजादी के आंदोलन के true hero थे he became homeless, वे बेघर हो गए he was imprisoned, उन्हें jail भी हुई but he had a soul power to challenge the racial system of the white लेकिन उनके पास गोरों के जाती बेवस्ता को चुनोती देने की ताकत थी he fought against the policy of apartheid उन्होंने रंग भेद की नीती के खिलाफ लड़ाई लड़ी at last he got success और अंत में उन्हें सफलता भी मिली and became the first black president of South Africa और वे South Africa के पहले काले राष्टपती बन गए तो इस तरीकी से फ्रेंड्स आप इस तीनों लांग क्वेस्टन के आंसर बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं आई होब आपको समस में आ गया होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और आप आगे की भी सिलिबस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें थैंक्स पर बाचिंगे